गुड मॉर्निंग आज हम लोग एक ही क्वेश्चन को देखेंगे और इस क्वेश्चन के जो आंसर हैं वो उस आंसर्स को लिखने का कोशिश आपको खुद करना है। तो इस क्वेश्चन को देखते हैं, क्या हम जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में संज्ञानात्मक असंगति के दौर से गुजर रहे हैं? जब हम एक ओर जलवायु संबंधी हड़तालों में भाग ले रहे हैं, वहीं दूसरी ओर हमारा उपभोग प्रतिरूप तीव्रता एवं अपरिवर्तनीय रूप से बढ़ रहा है। क्वेश्चन को समझने के लिए इसको दो बार पढ़ सकते हैं। उम्मीद है कि आपने इसको समझ लिया होगा। दरअसल क्या है कि हम पर्यावरण की चिंता भी दिखा रहे हैं और साथ ही साथ हम लोग ऐसे सारे काम कर रहे हैं जिससे कि पर्यावरण को नुकसान हो। जैसे कि मान लीजिए एक व्यक्ति है, वो अगर साबुन, शैम्पू, तेल का अगर ज़्यादा उपभोग करता है तो जाहिर सी बात है वो पर्यावरण को प्रदूषित करता है। उसी तरह अगर कोई व्यक्ति अगर अपने लिए ज़्यादा शर्ट खरीदता है, अगर उसका काम अगर दो शर्ट में चल जाता है, लेकिन अगर वो अपने लिए पाँच, सात, आठ, दस अगर शर्ट खरीदता है तो हम जानते हैं कि हर एक शर्ट को बनाने में कुछ कार्बन का उपयोग होता है, कार्बन उसमें यूज होता है, कार्बन एग्जिट होता है वहाँ से। इसी तरह अगर कोई व्यक्ति अपने मौज मस्ती के लिए कहीं वो बाइक से जा सकता है, लेकिन वो अपनी कार लेके जाता है या एक्सव्यू लेके जाता है, या एक व्यक्ति भी अपनी इस्तेमाल के लिए ज़्यादा बड़ी गाड़ी इस्तेमाल करता है, तो वैसे कंडीशंस में हम देखते हैं कि पर्यावरण को काफ़ी नुकसान पहुंचता है। उसी तरह हम लोग हम लोगों ने हाल फिलहाल देखा होगा कि जो लोग आए, जो लोग बड़ी संख्या में आए और किस चीज़ से आए, पर्यावरण पर सम्मेलन करने के लिए आए और किस चीज़ में सब लोग हवाई जहाज़ से आए, तो उन्होंने क्या किया कि पर्यावरण को एक तरह से प्रदूषित किया। तो चलिए इस क्वेश्चंस को आप लोग अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैं बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि देखिए, उत्तर को थोड़ा खूबसूरत बनाते हैं। अमेरिकी सामाजिक मनोविज्ञानी लियोन फेस्टिंगर के अनुसार संज्ञानात्मक असंगति एक ऐसी परिस्थिति को संदर्भित करता है जहां अभिवर्त अभिवृत्तियों एवं व्यवहारों में परस्पर विरोधाभास की उपस्थिति विद्यमान हो, जो कि व्यक्ति में मानसिक परेशानी का कारण बनता है। इसे कम करने और अभिवृत्ति एवं व्यवहार में संतुलन बनाने हेतु व्यक्ति को अभिवृत्ति या व्यवहार में से एक विकल्प चुनना पड़ता है। उदाहरण के लिए, व्यक्ति संज्ञानात्मक स्तर पर यह जानते हुए कि धूम्रपान कैंसर का कारण बनता है, फिर भी वह व्यवहार में धूम्रपान करता है। यह स्थिति संज्ञानात्मक असंगति की है। इसी प्रकार वर्तमान जलवायु परिवर्तन के परिदृश्य में संज्ञानात्मक असंगति विद्यमान है, जो निम्नवत है। इसमें कुछ पॉइंट्स है जो लिखे जा सकते हैं। जैसे हम यह जानते हैं कि प्लास्टिक एवं माइक्रोप्लास्टिक स्थलीय एवं जलीय पर्यावरण को अत्यधिक नुकसान पहुंचाते हैं। इनका उपयोग करते हुए हमें असहजता भी होती है, किंतु अंततः अपनी आवश्यकता पूर्ति के लिए हम इन उत्पादों का उपयोग जारी रखते हैं। आगे देखते हैं, यह जानते हुए भी कि ऑटोमोटिव वाहनों से होने वाला उत्सर्जन किसी सीमा तक पर्यावरण को क्षति पहुंचा सकता है, हम सार्वजनिक परिवहन का प्रयोग करने के बजाय निजी वाहनों का प्रयोग जारी रखते हैं। ये पॉइंट हो गया। कार्बन उत्सर्जन को कम करने के कम करने तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ाने के लिए पेरिस जलवायु जैसे समझौते विद्यमान हैं, किंतु प्रबंधित वैश्विक पूंजीवाद मानसिकता की स्थिति में एक संज्ञानात्मक असंगति उत्पन्न होती है जो स्पष्ट रूप से ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को बढ़ावा देती है। चलिए कुछ और पॉइंट्स को देख लेते हैं। आप इसको अपने याद करने की कोशिश कीजिएगा, इन पॉइंट्स को याद नहीं भी करने की कोशिश करें तो इसको आप अपने तरीके से समझ लें इन पॉइंट्स को। जैसे कि कार्बनिक खाद्य पदार्थों, स्थानीय एवं उचित उत्पादों की खरीद जैसे प्रगतिशील विकल्प अपनाने के बावजूद एक स्पष्ट नैतिक खरीद अंतराल विद्यमान है जो अभिवृत्ति व्यवहार अंतराल संज्ञानात्मक असंगति उत्पन्न करता है, जिसके परिणाम परिणाम स्वरूप लोग निरंतर पर्यावरण असहिष्णु उत्पादों का उपयोग कर रहे हैं। इस प्रकार जलवायु परिवर्तन के संबंध में संज्ञानात्मक असंगति अक्सर विद्यमान होती है, किंतु हम सभी को जलवायु परिवर्तन के क्षेत्र में असंगति को कम करने का प्रयास करना चाहिए। ऐसा करने के लिए व्यक्तियों को अपने संज्ञानात्मक स्तर तथा व्यवहारिक स्तर पर संतुलन बनाना होगा। उदाहरण स्वरूप दैनिक जीवन में पर्यावरण अनुकूल उत्पादों का उपयोग किया जा सकता है। संज्ञानात्मक असंगति को उच्च भावनात्मक बुद्धिमत्ता या उच्च नैतिक क्षमता के विकास से कम किया जा सकता है। इसे सामाजिक अनुनयन, सकारात्मक कंडीशनिंग एवं वार्ताओं के माध्यम से भी कम किया जा सकता है। तो देखिए, ये जो क्वेश्चन है ना, ये क्वेश्चन अभी के दौर के लिए काफ़ी है और बीपीएससी में इस इतने डीप में क्वेश्चन आने की संभावना कम होती है। फिर भी आजकल के ट्रेंड का भरोसा नहीं है। अगर ये क्वेश्चन अगर आप तैयार कर लेते हैं तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको अपने आंसर्स में मेंशन करना है। कुछ विचारकों को घोट लेना है, जो विचारक पर्यावरण संबंधित कुछ बोलते हैं वो विचारक हो गए, या फिर कुछ और विचारक जो अपने कुछ अच्छे राय रखते हैं उनको घोट लेना है। गांधी जी जो हैं वो भी एक बहुत अच्छे विचारक थे और उनके एग्जाम्पल्स जो है ना वो काफ़ी जगह पे दिए जा सकते हैं। तो गांधी जी से संबंधित जो संदर्भ होता है वो भी काफ़ी बढ़िया होता है। तो यहाँ पर क्या है ना कि ये देखते हैं कि अमेरिकी सामाजिक सामाजिक मनोविज्ञानी लियोन फेस्टिंग के अनुसार, तो आप एक सामाजिक विज्ञानी को आप अगर याद रखें तो बहुत अच्छा है अपने उत्तर में। पॉलिटिकल थिंकर को भी कई कई जगह लोग उद्धृत करते हैं अपने उत्तर में। ज़रूरी नहीं है कि वो पी एस I R के स्टूडेंट्स हो, लेकिन अगर आप इस तरह का क्वेश्चन हो जहाँ पर किसी पॉलिटिकल थिंकर का संदर्भ लिखना हो, वहाँ पर अगर उसका इस्तेमाल करेंगे तो उत्तर में ना चार चांद लग जाएंगे।
देखिए, जो लोग मेंस क्वालिफाई करते हैं, मैक्सिमम वो स्टूडेंट्स होते हैं जो अपने उत्तर को काफ़ी अच्छा लिखते हैं। और अच्छा उत्तर कैसे लिखते हैं वो? सब लोगों का लेवल एक ही होता है जो प्री क्वालिफाई करके जाते हैं। तो वहीं पे कुछ लोग होते हैं जो मेंस क्वालिफाई करते हैं, वो अपने उत्तर में कुछ खास पॉइंट्स को शामिल करते हैं जो काफ़ी अपीलिंग होते हैं। तो उन अपीलिंग उत्तर को देख करके जो है एग्जामिनर उनको अच्छा मार्क्स देता है और उनको फिर इंटरव्यू में पहुंचने का मौका मिलता है। तो देखिए, उसमें क्या है, अमेरिकी सामाजिक मनोविज्ञानी लियोन फेस्टिंग के अनुसार संज्ञानात्मक असंगति एक ऐसी परिस्थिति को संदर्भित करता है जहां अभिवृत्तियों एवं व्यवहारों में परस्पर विरोधाभास की उपस्थिति विद्यमान हो, जो कि व्यक्ति में मानसिक परेशानी का कारण बनता है। इसे कम करने और अभिवृत्ति एवं व्यवहार में संतुलित बनाने हेतु व्यक्ति को अभिवृत्ति या व्यवहार में से एक विकल्प चुनना पड़ता है। ठीक है, ये लाइन को आपको क्या करना है, एक दो बार अच्छे से देख लीजिए, घोटना नहीं है, रटना नहीं है, ठीक है ना। जो ये जो कुछ खास होते हैं ना वैज्ञानिक, उनके नाम मनोविज्ञानी हो गए या फिर जो और थिंकर्स हो गए, उनके जो खास खास लाइंस है ना, उसको आप रट लीजिए, घोट लीजिए। जैसे पर्यावरण संबंधित कुछ आता है तो उसमें कि, किस किस थिंकर्स ने क्या क्या बोला है। जैसे गांधी जी ने बोला है, play planet earth is enough for the need of the people but not for the greed greed of the people. यानी हमारी जो धरती है वो इंसानों के ज़रूरत के हिसाब से तो बहुत है, लेकिन आदमी इंसानों के लालच के अनुरूप ये बहुत छोटी है, उसकी ज़रूरत के अनुरूप बहुत छोटी है। तो ऐसे बहुत सारे चीज़ें हैं जिसको आप घोट सकते हैं अपने और अपने उत्तर में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी हम लोग इसी तरह आते रहेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके ना थोड़ा डीप में जाएंगे और उत्तर लेखन को थोड़ा और बढ़िया करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।